ज़िदे उत्ह मर्दी मंडीर मंडेयार अफक्ष्ञ मर गयाओ कुडी तरी टरी लुक ते सड़काँ तफ तो दोस्तों फीडियो को स्टार्ट करने से पहले यार अभी तक आप लोगों से मेरे टेलीक्राम चेनल को जोईन नहीं किया है तो फटाफट से जाके मेरे टेलीग्राम चेनल को जोईन कर लीजे लिंक है फीडियो के डिस्क्रेप्शन में ठीक है तो जिसने भी अभी तक जोईन नहीं किया हो फटाफट से जोईन करों क्योंकि यहाँ पर आपको मेरा जो फीडियो का यहाँ से जो मैं स्टै gece मैं बड़ाइं जला इतना विल्कुल फिरी में मिलेगा ठीकिए बिल्कुल फिरी में आप लोग आपको से एकड़म आसानी से डाउनलोड कर सकते हों जो मैं स्टेटस बनाना इपको सिखा था उस तो आप लोग आओगे जब इदर जॉइन करोगे तो इसको आप लोग बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हो ठीक है तो जिसने भी अभी तक जॉइन नहीं किया है वो फट फट से जॉइन करो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ठीक है Hello and Welcome दोस्तो मैंने नाम है विकास और आप देखरे है विआएपी टेक्ट जाओं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में एक और स्टेटस का टॉटोरियल लेके आगया हूँ दोस्तो जिसको आप लोगों ने भी स्टार्टिंग में मेरे स्क्रिन पर इंट्रो में देखा है तो दोस्तो उसी वीडियो का टॉटोरियल मैं इस वीडियो में आप सबको बताऊंगा तो वीडियो को लास तक देखना दोस्तो और पूरा देखना तभी आप बहुत ये सानी से कुछ इस तरह के स्टेटस वीडियो क्रियेट कर पाऊगे जैसा आप लोगोने भी स्टेटंग में देखा था इंटरो में जो की पोड्रेट साइज में थो दोस्तों और जिसमें आप दो-दो फोटो को लगा सकते हो और जो उसमें AFF plastic हो रहा था दोस्तों काफी ज्यादा कम्माल का और बहुत ही जदा ट्रेंग पे चलना इस टेंव ठीक है तो अगर आप लोग भी इस तरह के स्टेटस बनाना चाहते हैं तो यार अभी तक आप लोग ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओन कर दीजेगा जिससे कि जब भी मैं कोई अपनी एक नई वीडियो को इस एप्लिकेशन का जो प्रोवर्जन का लिंक है वो आपको मैरे टेलि टेलिग्राउम चैनल पे और मेरे वीडियो के डिस्क्राइब्सन में मिल लाएगा वहां से आप लोग इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना एप्लिकेशन को इनस्टॉल करने के बाद इस एप पिष्ट टाइम उपेन करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आयगा तो उपर में राइट सैड्में यहां पर आपको तीन ओसने यहां पे मिल लाएंगे देखने को आप देख सकते हैं यहां पे तीन ओपर हो रहा है तो हम लोगे फिर्ट वैंप्शन पिल पर ओपन हो जाएगा तो इधर से हम लोग फटा फट अपना जो फीजुलाइजर उसको फाइंड करके यहां पर एड कर लेंगे और दोस्तों इस वहले फीजुलाइजर का लिंक आपको मेरे वीडियो को डिस्क्रप्शन में और टेलीग्राम चेनल पर मिल जाएगा वहां से पर एक बाद का जरूड करने के बाद करना, अप लोग अपने फाइल मनेजर में जाना, यहां पर वीजुलाइजर को एड करना, तब ही यहां पर एड करना, महीं तो नहीं एड होगा तो फटा फट मैं उस वाले विजुलाइजर को इदर से एड़ कर लेता हूँ विजुलाइजर को एड़ करने के बाद यह इदर लास्ट होले बॉक्स में यहां पर एड़ हो जाएगा तो इस पर एक बार हम लोग किलिक करेंगे और एक बार यहां से बैक करेंगे तो इसको back करने के बाद इधर आपके सामने कुछ इस तरह एक इंटरफेस दिखाई देगा तो उपर में right side में यहाँ पर आपको एक pencil जाईसा icon मिल जागा तो इस pencil पर किलिक करना और pencil पर किलिक करने के बाद सबसे पहले हम लोग इधर इस पर किलिक करेंगे audio provider के नीचे में एक image को option मिल जागा जिस पर छोटे में लिखा रहेगा your image तो इस पर किलिक करना उसके बाद right side image पर किलिक करेंगा और यहाँ पर custom image पर किलिक करेंगे उसके बाद pick image पर किलिक करके हम लोग अपने folder से एक image को select कर लेंगे ठीक है तो यहाँ से मैं एक image को add कर लेता हूँ और उस वाले image का link आपको वीडियो के description में और telegram channel पर दे दूँगा आप लोग वहाँ से इसी वाले image को use कर सकते हैं डाउनलोड करके नहीं तो कोई आप अपनी image को लगा सकते हैं और फिर किसी अपने friend की image को यहाँ पर use कर सकते हो तो जो आप पीछे में image को दिखाना चाते हो सबसे पहले नीचे में उस image को यहाँ पर आप लोग add करना ठीक है उस वाली image को तो यह वाली image जो है पीछे में रहेगी image को add करने के बाद यह कुछ इस तरह से add हो जाएगी उसके बाद यहां से इस वाले option को close करना और image को close करना और यहां से back कर देना और back करने के बाद भी आपको just उसके नीचे में एक option मिल जागा blur effect का तो इस पे click करना और यहां right side में general पे click करना और इधर आपको एक feasible का छोटा सा box देखना को मिल जाएगा यह वाला जो कि यहां पे untick रहेगा तो इसको आप लोग कुछ इस तरह से tick कर देना इसको यहां पे enable कर देना और close करना और back कर देना तो दोस्तो ऐसे बैक करने के बाद आपको जस्ट उसके नीचे पे एक और option मिल जाएगा image text png का इस पे click करना उसके बाद सबसे नीचे में सबसे नीचे में आपको राइट side में generated album art का option मिलेगा यह वाला तो इस पे click करना और यहां पे सबसे नीचे में तीसरे नंबर पे जो box tick का इसको आप लोग यहां से untick कर देना इसको disable करना और close करना और back कर देना तो दोस्तो ऐसे करने के बाद जस्ट उसके नीचे पे एक और आपको blur effect का option मिल जाएगा इस पे click करना और आपको सेम उसी तरीके से right side में जेनरल को option मिलेगा इस पे click करना और यहां पे जो visual का box इसको आप लोग enable कर देना इसको tick करना और यहां पे इसको close करना और back कर देना तो दोस्तो ऐसे करने के बाद जस्ट उसके नीचे पे एक और option मिलेगा टेक्स चैनल नेम का तो आप लोग टेक्स चैनल नेम पे click करना उसके बाद इदर आप लोग right side appearance पे click करना और यहां पे मेरे चैनल के नाम लिख सकते हो Google, Instagram, Facebook किसी का भी यहां पे लिखने के बाद इसको close करना इसको close करना और back कर देना बैक करने के बाद आभी आपको थोड़ा सा नीची आना है तो आप लोग थोड़ा सा नीची आओगे तो इदर आपको एक option मिल जाएगा composition 3 आप देख सकते हैं composition 3 और उसके नीचे में लिखा हुआ है image, your image 2 तो इस पे click करना और इमेज 2 पे उसके बाद सेम उसी तरीके से जैसे हम लोग ने first image को add किया है सेम उसी तरीके से यहा right side image पे click करेंगे और custom image पे click करेंगे और pick image पे click करके अपने folder से हम लोग अपनी second image को यहाँ पे add कर लेंगे अपनी दूसरी image को ठीक है जो हम लोग एकदम उपर में screen पे इधर आने के बाद दोस्तों अभी हम लोग यहाँ पे last में अपना song add कर लेंगे song add करने के लिए आपको left side में उपर की तरफ three dot देखने को मिल जागा three line टीक है तो इस पे click करना और उसके बाद library पे click करना और library पे click करने के बाद अपने folder से एक song को select कर लेना जिसको बह इधर करने के बाद आप लोग फिट से इधर किलिक करना आपकी बार विज्वालाइजर पे सो दोस्तों फिज्वालाइजर पे किलिक करने के बाद इधर आपको right side में उपर कौनर में arrow का icon मिल जागा तो इस पे click करना और यहाँ पे click करने के बाद आपको सबसे नीचे में export का option मिलेगा तो आपको export पे अभी नहीं क्लिक करना है इधर आपको दो में सेटिंग करनी पड़ेगी तब ही आपको इस्टेटस यार वो पोट्रेट साइज में सेब होगा अगर आप यह वाली सेटिंग करने से पहले अभी तक आप लोग ने वीडियो को एक लाइक नहीं क लिए नहीं करते हो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रेप्शन में नीचे में मिल जाएगा तो दोस्तों वीडियो को लाइक करने के बाद अभी आपको इधर दो ओप्सन दिखाई दे रहोगा वीडियो वीडियो हाइट का तो सबसे पहले वीडियो फिट पर किलिक क ठरना वीडियो हाइट पर और यहां पर भी से मुजी तरीके से पहले सको रिमोब करेंगे उसके बाद यहां पर लिखेंगे 1350 अबार में 100 पर से नीचे में 130 उसके बाद यहां से ड़न कर देना और रगने के बाद सबसे नीचे में आपको एका उप्सन मिल जाएगा एक स् लैप साइड में एक्सपोर्ट का अप्सन है तो इस पे किलिक कर देना तो दोस्तों इस पे हम लोग जैसे किलिक करेंगे तो यार 100% तक यह प्रोसेस लेगा उसके बाद हमारा जो इस्टेटस यार हमारी गैलरी में सेब हो जाएगा ठीक है आई होप दोस्तों की फीडियो आप सब को पहुती अच्छा लगाओगा अगर पसंद आओ तो प्लीज यार फीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और कोमेंट करके मेरे को ये भी बताना की फीडियो आप सब को कैसा लगाए और अभी था क्यार आप लोगोंने चैनल को सबस्क्राइब नई किया तो प्लीज यार ये मेरी आप सबसे रिक्ट है कि प्लीज यार चैनल को सबस्क्राइब करो और बिल आइकन को भी ओन जरूर कर देना जिससे कि मैं जब भी कोई एक नई वीडियो को अपलोड करूँग